हेलो दोस्तों नमस्ते सस्रियाकाल सलालेकुम राम राम सबको बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही इंपोर्टन टोपिक है आज की इस वीडियो का जिसको बोलते हैं पाइथन स्ट्रिंग्स पाइथन स्ट्रिंग्स के बारे में थोड़ आसा हमने पिछली वीडियो में पढ़ा दा कि स्ट्रिंग्स जो होते हैं पाइथन में उनको या तो हम ऐसे डबल कोट से दर्शा सकते हैं या ऐसे सिंगल कोट से दर्शा सकते हैं लेकिन दोनों ही स्ट्रिंग बोले जाते हैं दो दोनों का नाम भी सेम होता है, दोनों के चहरे सेम होते हैं, दोनों के अंदर कुछ भी value होती है, कुछ भी data होता है, वो सारा का सारा सेम होता है, लेकिन single quote या double quote के आजाने से कोई फरक नहीं पड़ता, हम दोनों को str यानि की string बोलते हैं, string एक data type है python में, जिसकी help से हम python में coding करते हैं time, data input करते हैं, string की form में या text की form में, strings जो होते हैं, text की form में लिखे जाने वाली चीज़े जो होती हैं, उनको हम string बोलते हैं, इस सारे words जो हैं ये, आप string बोल सकते हैं इनको, अब string literal को display करने के लिए coding करते time, string literal को दिखाने के लिए हम print function का use करते हैं, ठीक है, पिछली वाली वीडियो में हमने type function के भी देखा था, type function का use कब करते हैं, और print function का use भी हम देचुके हैं, और string को दिखाने के लिए हम print function का use ही करते हैं, example print bracket में double quote में hello लिखा हुआ है print bracket में single quote में hello लिखा हुआ है लेकिन दोनों का output जो आएगा वो same ही आएगा दोनों का output hello ही आएगा मैंने छोटा एच लिया है लेकिन बड़ा एच आया तो कि बड़ा एच था ये हम video number 3 में हम पढ़ चुके थे आज हम start करते हैं इसके आगे का किस्सा अब क्या हो गया देखो next बात क्या है कि एक variable variables के बारे में हमने second video में पढ़ा है जिन लोगों ने नहीं देखी है second video उसमें variables का पूरा का पूरा topic हम कर चुके है प्लीज आप चाके variables का topic देखो अब एक variable के अंदर हमें string value assign करनी है दोस्तों जिनोंने second video देखी है उनको तो पता है variable का क्या matter होता है अब हमें उसमें string value assign करनी है हम string value किसी variable के अंदर assign कर सकते हैं कब अगर हम equal का sign यूज़ करेंगे और string का यूज़ करेंगे double quote या single quote का use करके हम किसी भी variable में string की value assign कर सकते हैं जैसे कि ये a कोई हमने एक variable ले लिया is equal to का sign double quote के अंदर हमने hello लिखा फिर अगर हम print function का use करके a को print करवाएंगे तो हमारे पास output की आएगा हमारे पास output आएगा hello ये तरीका होता है किसी variable के अंदर हमने string value को assign करना है बले ही यहां पर double quote लगा लो या इसको मैं अटा देता हूँ single quote लगा लो कोई फरग नहीं पड़ता लेकिन string value को variable में डालने के लिए is equal to का sign और double quote single quote लगाने पड़ते अब कभी कभी क्या होता है कि coding करते है मानलो आप कोई website बना रहे हो उस website में आप python की help से ये तो एक word हमने डाल दिया variable में hello या awesome, fantastic, equal, done, variable ये तो string भी छोटी-छोटी लेकिन हम चाहते हैं कि हम एक से जादा line, बहुत सारी line डाल दे तो बहुत सारी line डालने के लिए multi-line string डालने के लिए हमें three quotes का use करना पड़ता है single quote का use और double quote का use तो आप लोगों ने देख लिया जब सिर्फ एक word की बात आ रही है कोई English का एक word है उसमें हम double quote का use भी कर सकते हैं और उसमें single quote का use भी कर सकते हैं लेकिन बहुत सारी line आ गई यह सारी line हमें एक ही variable में डालनी है तो हम क्या करेंगे triple quotes का use करेंगे यानि कि तीन बार quote का use करेंगे एक, दो, तीन बार quote का use करेंगे हमारा जो भी हमने line डालनी है सारी के सारी line डालके और triple quote से ही उसको क्या कर देंगे बंद कर देंगे फिर अगर प्रिंटे करवाएंगे तो जो ये इंगलिश में लिखा हुआ है ये सारा का सारा प्रिंट हो जए तो यहां से हमें दो बाते पता लगी है variable के अंदर string value assign करने के लिए हमें equal to assign और double quote के अंदर चीज लिखनी पड़ती है उसके बाद print कराते हैं बहुत सारी line हमें अगर string डाल दी है variable के अंदर तो हमें triple quote या नहीं तीन बार quote का यूज करना पड़ता है लाइनों के शुरू में और लाइनों के लास्ट में तो हमारी line जो है सारे के सारी print हो जाती है ठीक है जी चलिए अब देखो strings क्या होते हैं strings nothing but strings are arrays होते है arrays basically क्या होते हैं arrays वो होते हैं जिनको हम bytes की form में count कर पाते हैं एक, दो, तीन, च्यार ऐसे शब्द जिनके शब्द के अंदर जो letters होते हैं उनको हम count कर पाते हैं गिन पाते हैं कि यह letter इस number पे है यह letter इस number पे है basically यहां पे वो बात की जा रही है इससे related question आ भी चुका है HSSC color के exam में दूसरी programming languages के हिसाब से अगर देखा जाए तो जो python में strings होते हैं वो इस तरह के arrays होते हैं जो bytes represent करते हैं unicode characters में यहां से question भी बनता है कि which data type in python are arrays of bytes representing unicode characters तो answer क्या करोगे strings in python are the arrays of bytes representing unicode characters कि ऐसा कुंसर data type है python के अंदर जो array की form में bytes को represent करता है तो क्यों होता है string होता है क्योंकि English में लिकी हुई चीजें तो ही count कर सकते हैं अब यहां पे मान लो A, R, A, Y, S, यह लिखा हुआ है 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसमें letter हैं गिन सकते हैं तो सिर्फ किसको गिन सकते हैं जो English में लिखा हुआ है और English में लिखी हुई चीजों को क्या बोलते हैं string बोलते हैं ऐसे याद रख लेना ठीक है तो यहां से फता लग जाएगा आपको bytes में arrays किसको count कर सकते हैं गिन सकते हैं तो strings को गिन सकते हैं basically python में कोई data type नहीं होता कोई character नाम का कोई data type नहीं है python में python does not have a character data type लेकिन a single character जो होता है simply a string with a length of one जैसे कि मान लो मैंने लिख दिया a अब इसके आगे मैंने double coat लगा दिया है तो यह भी string लेकिन इसमें character कितने हैं यह a की तो character है ना a, एक दो तो नहीं है अगर इसके आगे a और b और लगा दूँ तो यह कितने हो गए अब हो गई है तो यह बोल रहा है कि python में वैसे तो कोई character data type नहीं है लेकिन strings जो होती है उनके characters को हम गिन सकते हैं अब किसी भी string में अगर हमें पता करना है कितने elements हैं उसमें तो हम वो पता करने के लिए square brackets का use करते हैं buddy-balli brackets का use करते हैं कैसे चलिए देखिए और world लिखा है यहाँ पे exclamation का sign भी है और यहाँ पे coma भी है और यहाँ पे coma के बाद एक space भी दिख रहा है आपको ठीक है अब हमें क्या करना है कि इस पूरे के पूरे string में से one जो है पहले number पे जो है उसको print कराना है तो यहाँ पे लिखा हुआ है कुछ भी आपने ये कोई word है English का कोई भी एक word लिखा हुआ है इसका जो सबसे पहला character होता है उसकी position बताई गई है कौन सी zero बले ही वो आगे से start हो बले ही वो पीछे से start हो आगे बात करेंगे पीछे के बारे में भी अब देखो यहाँ पे अगर मैं मान लो A B C D और E वैसे तो 5 हैं A, B, C, D, E लेकिन जब गिंती करेंगे कहाँ पे अगर Python की बात आती है, strings की बात आती है तो A आएगा 0 नमबर पे B आएगा 1 नमबर पे C आएगा 2 नमबर पे D आएगा 3 नमबर पे और E आएगा 4 नमबर पे नमबरिंग तो होगी ऐसे लेकिन वैसे बोलने में क्या आएगा A, B, C, D, E, 5 है टोटल तो ऐसे ही A is equal to double quote के अंदर hello, space world और exclamation का sign है यह सारे के सारे count होंगे तो अगर hello world यह जो लिखा हुआ है string value A में variable में assign की हुई है हमने इसको अगर हम गिने तो H, E, L, L, O 5, 6, space 7, 8, 9, 10, 11, 12 और exclamation मिलाके 13 तो इसमें total character तो कितरे होगे? 13 होगे हमें कौन सी position पता करनी है? position 1 कि 1 पे कौन सी position है? तो 1 पे H थोड़िना है अगर यही same example paper में आ जाए कि A is equal to hello world print A bracket में एक bracket ध्यान रखना बड़ी वाली bracket है बड़ी वाली bracket का मतलब उसके अंदर एक लिखा हुआ है तो हमें जो दिया हुआ है इसमें पहले नंबर पे जो है उसको output में निकला है option में H भी मिलेगा option में W भी मिलेगा option में E भी मिलेगा option में exclamation भी मिलेगा अब जिन्होंने ये वीडियो देख ली और पता लग गया कि भाई string में कुछ भी लिखा हो लेकिन सबसे पहला जो character होता है वो उसकी zero place होती है उसके बाद वाले की एक नंबर की place होती है हमें तो आता है बाकियों का पता नहीं हम तो ना पढ़ें ना पढ़ें हमने तो पढ़ ली ये चीज के भाई strings ही अंदर पहले नंबर का जो लेक्टर होता है character होता है उसकी place जो होती है वो zero होती है और हम से पुछी गई place है one तो one तो भाई ये की है ये कर देंगा answer बैस हो गया एक नंबर पका ओजगता है इसी एक नंबर से नोकरी मिल जाए बही सत्तर पे लिश्ट जाती थी हमेशा 79 आते थे दो तिन बार पेपर दे चुका हूं भाई अब कि बार देखते हैं भाई अब कि बार 79 तो हो गए ये क्या क्या यार य याद आया भाई स्ट्रिंग करेक्टर्स में पाइथन में जब वेरियेबल में कोई भी स्ट्रिंग वेल्यो साइन होती है और नीचे प्रिंट में हमें बड़ी वेरिया किट दिख जाए मतलब वो हमसे पहले नंबर की प्लेस पे जो लेटर है न वो पूछ रहा है ओप्श कैसे वो आम के वो टुकडे करती है तो पाइथन में स्लाइसिंग वही होता है पाइथन में बस इतना आ जाता है स्ट्रिंग्स के टुकडे-टुकडे हमें कैसे करने हैं और क्या होता है देखिए स्लाइसिंटेक्स का यूज हम करके कई करेक्टर्स की एक रेंज को रिटर्न जहां भी आपको प्रोग्रामिंग में यह रिटर्न शब्द लिखा दिए ना रिटर्न का मतलब क्या होता है कि जैसे एंटर करते हैं हमारे पास आउट पूट आता है यूगन रिटर्न ए पास्ट का इंडेक्स एक कोलन से सेपरेटेड होता है यह जो दो बिंदी देखते हो न आप इसको बोलते हैं कोलन और यह उपर जो एक बिंदी और नीचे कोमा होता है इसको बोलते हैं सेमी कॉलन एक्जामपल से आपको समझ में आ जाएगगा गेट दा करेक्टर्स फ्रों पॉजिशन टू टू पॉजिशन फाइफ नोट इंकलूटीड यहां तो नोट इंकलूटीड लिखा हुआ है मरे भाई और मेरी बहन लेकिन यह नोट इंकलूटीड ना पेपर में नहीं लिखा म मिलेगा गेट दा करेक्टर्स फ्रों पॉजिशन टू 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 पॉजिशन फाइफ और निच्चे लिख देंगे बी इस इकल टू है लवर्ड प्लिंट भी दो कॉलन पांच कितना लिख देंगे अब बताओ भाई अंस्वर यहां पे जो नोट इंकलूटीड है ना इसको पांच भी पोजिशन है यह इंकलूट नहीं होती इस हैलो वर्ड में एच कौन से नंबर पे है जीरो पे ई कौन से नंबर पे है एक पे और यह एल कौन से नंबर पे है दो पे और यह चोथा एल कौन से नंबर पे है तीन पे यह ओ कौन से नंबर पे है च्यार पे कॉमा कॉन से नंबर पे है पाँच पे स्पेस कॉन से नंबर पे है छेंपे डबलू कॉन से नंबर पे है साथ पे ऐसे है ठीक है हम से क्या पुझा है दो से लेके पाँच तक दो से पाँच तक लेकिन ना 2 count होगा, ना 5 count होगा, 0 को छोड़ देते हैं, 1 को छोड़ देते हैं, और ये L जो 2 नमबर पे था, इसको छोड़ देते हैं, तो हमें क्या चीए, 3 यानि की L, 4 यानि की O, और 5 मा चीए या नहीं चीए, नहीं चीए भाई, 2 और 5 count नहीं करने, तो L और O हमारा option ठीक होगा, एक option में LO मिलेगा, एक option में EL मिलेगा, एक option में, एक option में आपको मिलेगा WO, कन्फ्यूज नहीं होनेगा दोस्तों, ठीक है, दो से 5 पूचा था, ना 2 count करेंगे, ना 5 count करेंगे, 3 और 4, 0, 1, 3 पे L, 0, 1, 2, 3 पे L, और 4 पे, LO is our right answer, इस तरीके से slicing होती है, पाइथन में strings करेंगे, ठीक है, वो था, जो अभी हमने किया, this is positive indexing, positive indexing का मतलब होता है, कि, प्लस वाली चीज़े, 2 से 5, 1 से 3, 4 से 6, प्लस में, फिर आता है negative indexing, negative indexing में, मैनेस वाली चीज़े आ जाती है, सीधा example प्याता हूँ, same question, get the characters from position 5, 2, 1, देखो, उल्टा हो गया यहाँ पे, वहाँ पे क्या पुछा था, 2 से 5, यहाँ पे क्या पुछा है, 5 से 1 और not included है वाई, 5 को और 1 को, count नहीं करना, starting the count from the end of the string, और आपको न, यह बात भी कोई paper में लिखके नहीं देगा, कि starting the count from the end of the string, यह सिर्फ यहाँ पे example समझाने के लिए मैंने लिखके है, paper में कोई नहीं लिखकेगा, paper में सिर्फ इतना लग देगा, यहाँ से लेगे और यहाँ तक कोई नहीं लिखके देगा आपको, कोई न प्यार से बोलने वाला कि भाई, चोटे भाई, लाड़ले भाई, नो गरिये, पांच नहीं और एक न काउंट मत करिये, अच्छा, बताऊं तर नहीं बताऊं, किसे दिनी बताऊंगा, और आगरी पांच से एक, चलो भी शुरू करते हैं, तो पीछे से करेंगे तो, एक्स्लेमेशन का साइन कौन से प्याज़ेगा, जीरो, एल कौन से प्याज़ेगा, वन पे, आर कौन से प्याज़ेगा, टू पे, ओ कौन से प्याज़ेगा, थ्री पे, डबलू, च्यार पे, यह स्पेस प्माच पे ये कोमा छेंपे ये डबलू पो साथ पे क्योंकि कोमा और स्वेस भी एक आड़ होते हैं भाई ध्यान रखना अब ध्यान रखने की बात यह है या तो आप से पुछेगा एक ये ऐसी स्ट्रिंग देके कि get the characters from this to this position यहां से यहां तक के बता दो यहां से यहां तक के बता दो दूसरी तरह question कैसे बन सकता है कि आपको b is equal to hello world या a is equal to hello world कुछ भी एक आपको variable के बराबर में स्ट्रिंग लिखके दे देगा और आप से पूछेगा कि what is the code कि भई code क्या है what is the code to find out the characters from position 5 to 1 पांच से लेके एक तक की characters की position निकालने के लिए दिये गए variable और string जो दिया गया है उसकी coding कैसे होती है तो coding यह ऐसे करते हैं print bracket आपको तो पता है print के बाद तो छोटी bracket लगती है ठीक है अब जो भी चीज़े पूछी करी है जो भी मामला set करना है वो छोटी brackets के अंदर हुआ अब छोटी brackets के अंदर हमें चीज़ें पता किसके अंदर से करनी है तो bracket के बाद पहले क्या लिखेंगे B के अंदर से पता करनी है अब B के अंदर से पता क्या करना है भी position पता करनी है इसका पतलब क्या हो गया, पांच से लेके दो तक, लेकिन पीछे से, बीच में जो भी करेक्टर साते हमें पता करने हैं, लेकिन पांच को और दो को काउंट नहीं करना, चले भी, 0, 1, 2 पे था L, तो 3 पे क्या आगया, और 4 पे क्या आगया, ओ, क्या W को काउंट करेंगे, अच्छा, 0 पे exclamation, 1 पे D, 2 पे L, तो 2 पे L है, तो 2 L नहीं लेंगे, हम लेंगे R, 3, O, 4, W, 5, 0, 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, O, R, L, R, O, L, या L, O, R, कुछ भी लिखा हुआ मिल सकता है, या फिर O, R, L लिखावा मिल सकता है, अंसर क्या करोगे, सिर्फ और सिर्फ यही करोगे, ठीक है बई, तो positive indexing, आगे से पीछे, negative indexing, पीछे से आगे, चले आगे, चलो जी, अब अगर हमें सिर्फ इतना दे दे, ए कोई variable दे दिया, is equal to double quote के अंदर हमें string value दे दी, और हमें अंसे पूछे कि what is the code has to be written to find out the length of the string, इस string की length पता करने के लिए क्या code लिखा जाएगा, या हम which function we use in python to find out the length of a string, तो len, देखो length find out करनी है, L, E, N, G, T, H, तो len function का use करेंगे, आसान है अधरे जाएगे न, length के लिए len function, आगे-आगे के तीन character समने रख लिए bracket लगा दी, len function हो गया, तो print, len और a की पता करनी है, a variable की length पता करनी है, क्या कितना कुछ है, तो answer आजाएगा हमारा, क्या आजाएगा, कितने हैं, एक, दो, तीन, च्यार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, तस, क्यारा, बारा, तेरा, टोटल, तेरा characters है, आउटपुट में हमारे पास क्या आजाएगा, तेरा आजाएगा, तो string के length बदा करनी के लिए, len function का use करते हैं, python has a set of built-in methods that you can use on strings, python के पास बहुत सारे built-in methods होते हैं, जो हम use कर सकते हैं, किस चीज के लिए, देखो, अब एक आगता है, strip function, s-t-r-i-p, strip function, strip function method किस के लिए use करते हैं, remove the white spaces from the beginning or the end, अगर कोई हमारे पास जैसे ये लिखा हुआ है, इसमें, शुरू में हमने space दे दिया, यहाँ पर देखो, space दे दिया, यहाँ exclamation के बाद एक और space दे देते, फिर एक और space दे देते, फिर double coat लगा देते, तो फाल्तु के जो spaces हैं, उनको दूर करने के लिए strip function क method का यूज करते हैं, print, bracket के अंदर, a.strip, start, bracket, close, और bracket, close, यानि कि हमें क्या-क्या है, a.strip, a के अंदर से जितने भी space हैं, फाल्तु के, उनको अटा दो, तो return में हमारे पास देखो, यहाँ जो शुरू में space लगा हुआ था, यह हट जाता है, last में कोई spaces थे, वो भी हट जा जाता है, तो spaces को remove करने के लिए, white spaces आ जाया, या spaces को remove करने के लिए, शुरुवात से, या end से, किसी string के अंदर, तो हम strip function का use करते हैं, दोस्तों, याद रखना, strip, और अगर पिछे से थोड़ी बहुत noise आ रही हो, उसको थोड़ा सा ignore करना, दोस्तों, thank you, अब बात आती है कि अगर हमें कोई string दी हुई है, और हमें क्या करना है, हमें क्या करना पड़ेगा, lower और upper, देखो, दो case होते हैं, English language में, छोटी ABCD होती हैं, और बड़ी ABCD होती हैं, छोटी ABCD को बोलते हैं, lower case और बड़ी ABCD को बोलते हैं, upper case, ये आपको सबको पता है अब अगर हमें कोई variable के सामने is equal to double quote के अंदर hello world करके हमें को string value assign कर दी और हम कराते हैं print a dot lower function तो हमारे पास output में क्या आएगा ये जो h बड़ा है ये भी छोटा हो जाएगा और ये जो w बड़ा है ये भी छोटा हो जाएगा और ये hello world जो बड़ा की छोटे लिखा है same as it is आजाएगा छोटा करने के लिए lower function वहीं a is equal to hello world लिखा हुआ है और हम print a dot upper function का use करते हैं तो ये सारे के सारे h, e b बड़ा आजाएगा l b बड़ा आजाएगा, o b बड़ा आजाएगा सारे के सारे क्या हो जाएगा ये, upper case में हो जाएगा अगर हम upper function का use करेंगे अब अगर हमें कोई string दी होती है उसमें हमें कोई एक character किसी दूसरे character के साथ replace कराना हो तो हम replace function का use करेंगे print bracket में a dot replace bracket में h को replace करना है j से, तो hello world की जगह पे पाद में आ जाएगा j low world h की जगह पे j आ जाएगा कोई string दी हुई है छोटे करने है lower function को string दी हुई है बड़े करने है upper function को string दी हुई है उसमें किसी एक character की जगह पे कोई और character fit करना है तो replace अब split करना है this split method split the string into sub strings it is finds instances of the separator देखिए bracket में double quote के अंदर हमने क्या कर दिया comma कर दिया अब यहाँ पे देखो hello comma space world दिया हुआ था हमने double quote के अंदर comma को split में रख दिया तो return क्या हुआ हमारे पास hello अलग से return होगा comma और world अलग से return होगा split इन दो यह जो दोनों शब्द थे यह दोनों अभी साथ दिख रहे थे लेकिन हमने split कर वा दिया कि भाई comma से पहले और comma के बाद जो भी चीज़ें हैं उनको अलग-अलग कर दो दोनों string है पहले दोनों एक complete string थी अब दो string हो गई एक hello string हो गई एक world string हो गई दोनों कि देखो single quote के अंदर hello है और single quote के अंदर world है दो अलग-अलग string हो गई तो split करने का method होता है चलें जी चलो जी अब आता है string format हमने chapter number second में पढ़ा था क्या पढ़ा था variables के chapter में हमने पढ़ा था कि हम किसी string को जैसे कि यह example नाम का एक शब्द है यह string है और 36 इन दोनों को add नहीं कर सकते जमा नहीं कर सकते यह हम पढ़ चुके हैं क्या reason था नहीं जमा कर सकते second वीडियो में जाके देखिए अब अगर हमने कोई variable लिया a,g,e अच्छा यह जो a,g,e variable लिया है इसकी जगह पे मगर मैं a,g,e is equal to 36 कर दूँ तो क्या मैं सही हूँ क्या यह age character variable और यह age variable equal माने जाएंगे या नहीं माने जाएंगे जिन्होंने दूसरी वीडियो देखिए वो answer करेंगे comment में यहाँ पे मैंने age 36 लिया है और एक और मैंने जिसमें a बड़ा कर दिया ge चोटे ही हैं क्या यह दोनों variable equal माने जाएंगे या नहीं माने जाएंगे इसका अंसर मुझे comment में करके बताइएगा जिन्होंने वीडियो देखिए हैं वो answer easily कर देगा अब भीर हमने एक txt variable लिया जिसमें हमने एक string value बूल की my name is John, I am अब देखो double quote और double quote यानि यहां से लेके और यहां तक string value है plus age यह जो variable लिया था print txt but we can combine string and numbers by using the format method ऐसे txt करके अगर हम यहां पे लिखते हैं my name is John, I am plus age की जगह पे यहां पे 36 आ जाए my name is John and I am 36 तो यह तरीका गलत है हम ऐसे string value को और number को add नहीं कर सकते string को और number को अगर हमें add करना है उसका तरीका क्या होता है उसके लिए हमें format function और format this method का यूज़ करना पड़ता है और curly braces का यूज़ करना पड़ता है चलिए देखिए example के से समझते है हमने एक variable लिया age जिसमें हमने age डाल दी 36 ठीका भाई value डाल दी फिर हमने एक variable लिया txt जिसमें हमने string value डाली my name is John, and I am और हमने curly braces का यूज़ कर दिया simple इतना लिख दिया बस अब हम क्या करेंगे print txt तो print करेंगे लेकिन dot format method के साथ format bracket में age अब यह जो format bracket में age जो हम लिखेंगे ना हमारे interpreter के पास जो संकेत जाएगा वो यह जाएगा कि इस txt का format कुछ ऐसा करो कि age जो है वो curly braces की जगह पे लिखी जाए simple आपके बास आउट पुट आएगा वो आएगा my name is zone and I am 36 तो अगर कोई आप से कभी पूछे कि python में strings को और numbers को add करना है एक साथ मिलाना है तो क्या use करेंगे भाई format method का use करेंगे बहुत important question है अगर कोई आप से पूछे कि क्या हम python में string value को और numbers को add कर सकते हैं तो answer करो गई क्या yes कैसे कर सकते हैं format method से कर सकते हैं clear चलिए जी अब एक आता है आपका escape character to insert characters that are illegal in a string use an escape character अगर कोई आप string लिख रहे हो और उसमें आप कोई ऐसा character डालना चाहते हो जो उसमें fit नहीं बैठता है या illegal है तो आप escape character का use कर सकते हो an escape character is a backlash यह जो एक backslash होता है एक forward slash होता है followed by the character you want to insert अब मान लो कोई भी English का word आप followed by the यह लिखना चाहते थे यहाँ पे पीच में आप n डालना चाहते हो तो आप क्या करोगे backslash उसके आगे n लिखोगे यहाँ पे तो फिर n यहाँ पे जुड़ा जाएगा followed by n दा लिखा जाएगा example देखते हैं you will get an error if you use double quotes inside a string that is surrounded by a double quotes अगर पहले से ही कोई string है we are so called from the north यह double quote के अंदर और यह double quote के अंदर तो यह पूरी एक string थी इसके अंदर एक और हमने string डाल दी double quote करके तो वो error होता है इस problem को fix करने के लिए escape character का use करो यानि कि we are so called जहां पर यह जो वीकिंग्स डालना था इस वीकिंग्स के आगे backlash और इस वीकिंग्स के पिछे backlash और double quote वीकिंग्स स्टार्ट में और double quote फिर इसके बाद अगर ऐसा करोगे तो आपके पास फिर जो output आएगा वो आएगा we are so called वीकिंग्स from the north I hope clear हो गई होगी चीज़ें कि अगर किसी स्ट्रिंग में हमने कोई ऐसा character डालना है जो उसमें डालने की जरूरत नहीं है तो हम क्या करेंगे backlash का use कर सकते हैं escape character का use कर सकते हैं पहले से एक स्ट्रिंग बनी हुई है उसके अंदर double quote या single quote का use करके एक और word डालने गे तो हमारे पास क्या आएगा error आएगा गलत है अगर हमें string के अंदर string डालनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा जो भी हमें डालना है उससे पहले backlash और उसके बाद backlash लगाना पड़ेगा आसान है याद रह जाएगा चलिए जी अब ये कुछ sign है देखो इसको बोलते है single quote backlash और उपर एक हमने को quote लगा दिया single quote इसको बोलते है single quote इसको backlash बोलते है ये ऐसे अगर back और ये end होता है इससे नई line बनती है code में R से carriage return बचितना याद रखो ये symbol कभी पूछे जा सकते हैं मैं शूर नहीं हूँ T से tab के लिए जूज होता है B backspace के लिए जूज होता है F form feed के लिए जूज होता है O octal value के लिए XHH hexa value के लिए hexa decimal जिसको बोलते हैं अब देखो method होते है capitalize method use होता है Converse the first character to upper case हमने जो अभी थोड़ी देर पहले देखा था अपर वाला उस अपर case ने क्या किया था उस अपर method ने क्या किया था सारे के सारे characters को बड़ा कर दिया था लेकिन सिरफ अगर पहला पहला word का character जो बड़ा करना है तो capitalize का use करेंगे case fold का use होता है string into lower case पूरी की पूरी string को lower case में convert कर देता है case fold और जो lower method हमने देखा था वो भी कर देता है center method से क्या होता है return से centered string जो बीच की string होती है उसको हमें दिखाता है count method use होता है return the number of time specified values occurs in a string encode का use होता है return an encoded version of the string ends with का use होता है return is true if the string ends with the specified value क्योंकि से special specified value से string end हो रही है तो true value हमें दिखा देता है ends with expand tabs का use होता है tab size set the tab size of the string strings के tabs के size को set करता है expand tabs find use होता है search the string for a specified value return the position where it was found कोई भी एक string दी होती है तो find method का हम use करते है string के अंदर character की position पता करने के लिए और जैसे उस character की position पता हो जाती है वो हमें बताता है कि वो character इस position पे है format का हम भी हमने use देखा था format specified values इन a string format underscore map method का use होता है format specified भी भी same है दोनों index method का use होता है string में कुछ सर्च करता है specified value को और जहां पे वो मिलती है उसको हमें बता देता है index का भी same use होता है और find का भी same use होता है is a l n u m इसको आप कुछ भी अपने हिसाब से जैसा आपको याद रहे वाशा बोल सकते हो is a l num बोलता हूँ मैं तो is a l num यह क्या करता है true value हमें दिखाता है अगर string के सारे characters alpha numeric है alpha numeric का मतब एक a दो भी उसमें numeric भी है और उसमें alpha bet भी है तो हमें true value देता है अब is alpha यह तो is a l num हो गया is alpha हो गया तो यह true value दिखाएगा अगर सारे के सारे characters string के जो है वो alphabet है alpha alphabet is decimal यह true दिखाएगा अगर सारे के सारे characters जो है वो decimal में है is digit अगर सारे characters string के digit है is identifier अगर सारे के सारे string जो है एक identifier है is lower अगर सारे characters lower है is numeric सारे characters अगर numeric है is printable अगर सारे characters printable है is space अगर string के अंदर white spaces है extra spaces है is title true दिखाएगा अगर string follows the rule of a title अगर title की तरह से लिखा गया string है तो is title method क्या करेगा true value दिखाएगा इस अपर string में अगर uppercase है join method join the elements of an iterable of the end of the string ऐसे elements को string के last में जोड देगा just return a left justified version of the string lower converts string into lower case बदल देगा strip return a left trim version of the string यह left trim क्या होता है justified क्या होता है justified होता है justified होता है जैसे का तैसा बैसा बैसे का बैसा कुछ मतला हो नहीं है यह left trim in के बारे में जादा आपको सोचने के जरूर रद नहीं है सीखने ही जरूर नहीं है बस कभी आपको अगर ऐसा लिखा दीखे तो आई strip answer कर देना make trends return से translation table use into translation replace का आपको पताया था find वही same आ गया find our index same आ गया just return just justified version of the string जैसा पहले था वैसा ही आपको दिखा देता है just यह our just और यह i just दोनों same है partition return से tuple अब भी हमने पढ़ा नहीं है तो इसके बारे में ज़्यादा सोचिये मत split split कर देता है strip अभी हमने देखा था फिर से split आ गया दो बार क्यों आ गया splitness same चीज होती है starts with होता है true value दिखाता है string starts with specified value अच्छा यह भी हो चुगा है swap case swap case lower case became uppercase and vice versa छोटे बड़े हो जाते हैं और बड़े छोटे हो जाते हैं swap जैसे आइफोन के mobile को आफ swap करवाते हो apple store में जाके वैसे ही ये string में characters को swap कर देता है अदला बदली कर देता है title convert the first character each word to uppercase हर एक character को हर एक word के character को uppercase कर देता है title तो English को Hindi में बदल देगा अपपर का आपको पता है अपपर केस में बदल देता है fill the string with a specified number 0 values at the beginning तो ये था हमारा string का character next video में python booleans का topic हम start करने वाले हैं तो I hope आज इस video को देखने के बाद python string से related कोई भी question आपका गलत नहीं होना चाहिए क्योंकि python string में आपने single code double quote का method देख लिया है क्या होता है print function क्या होता है variables में हम string value assign करते हैं multi जिक से ज़्यादा line कैसे लिख सकते हैं counting कैसे कर सकते हैं आगे से पीछे पीछे से आगे indexing कैसे कर सकते हैं कौन सा number कौन सी जगह पे है कौन सा आएगा कौन सा नहीं आएगा length कैसे पता कर सकते हैं strip method का क्या use होता है examples देखे हमने lower case करने के uppercase करने के एक word को दूसरे word से replace करने के split method करने के format देखा हमने string को हम number में कैसे चोड़ सकते हैं escape character का क्या use होता है यानि कि एक string पहले से ही है कि उसके बाद हमने string से related जितने भी method हैं उन सब को देखा आप इनको दो तीन बार पढ़ोगे तो आपको याद हो जाएंगे पाइस आप मैं guarantee लेता हूँ अगर string से कोई question बाज आए ना आपकी जिंदिगी में आपका कभी गलत होई नहीं सकता अगर ये string वाला concept आपने आज दंग से देखा होगा तो दो बार देखो तीन बार देखो चार बार देखो वीडियो को किसी ने कोई बनाई नहीं किये टाइम होता है हमारे पास 24 गंटे होते हैं उसमें हम अगर सारे subjects भी पढ़ें तो भी हम एक आदर गंटा निकाल सकते हैं कंप्यूटर के लिए तो thank you so much students बहुत अच्छा response आ रहा है अपका धन्यवाद दिल से आप लोगों का प्यार देने के लिए वीडियोस को ऐसे ही देते रही है अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कोई भी question हो कोई भी doubt हो comment लेकर के पूछ सकते हैं तो subscribe करें चैनल को like करना वीडियो को मिलते हैं हम अगले topic के साथ अगली वीडियो में जो होगी हमारी python booleans का topic होगा बहुत important topic है और strings भी बहुत important topic है NCRT 12th class की book में देखना आप string का अलग से chapter दिया हुआ है बहुत बड़ा लेकिन उस chapter को छोटी सी form में मैं आपके सामने लेकर आए हूँ ताकि हमारा time बत सके बार फिर से thank you so much मिलते हैं next वीडियो में take care bye bye shabak care